कमल लाइफ चैनल में आज में बनाने जा रही हूँ समोसे समोसे जो समोसे वो हम बाहर खाते हैं ना होटल में उस टाइप के समोसे हमें बनाना है तो चलिए फिर अभी इस मैदे को मैं अच्छे से चान लेती हूँ क्योंकि इसमें जो अगर बारे गुख लिया अगर रहती है तो वो निकल जाएगी 200 ग्राम मैदा लिया हुआ है इसमें स्वादा नुसा नमक एड़ करते है उसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं मैंने कड़ाई में पहले ही तेल गरम करने के लिए रख दियाता है अभी हमारा तेल अच्छे से गरम हो गया है अभी हम इसमें दो चम्मर तेल एड़ कर देते है उसके बाद जो अजवाईन है उसको अच्छे से करश कर लेते है फिर अजवाई इसमें आड़ कर लेते है इसक अच्छे से हमें मिक्स करना है ताकि गुठली ना जमें अ त्याय है में अच्छे से भी हमें इसमें पानी डाल के इसका एक डॉब बना लेते हैं अब यह मारा ढूब बढ करी तरह से तया हो गया अभी मैं इसको पंद्रा मिनिट के लिए इसे ही छोड़ दूंगी कड़ाई अच्छी से गरम होगी है अभी हम इसमें एड़ करेंगे दो चम्बस देल इसमें एड़ करेंगे वन टेबल स्पून जीरा जीरा को अच्छी से होने देंगे उसके पाद हम डालेंगे कड़ा कड़ी पत्ता अच्छी से बाद हरी कटी हुई हरी मेर्च तक होने दिए अच्छी से वह गने के पाद इसमें हम एड़ करेंगे जो हमने अधरक कड़ करके रखा था वह इसमें हम एड़ करेंगे यह देख सकते हो आप में इसको अच्छे से जाल दिया उसके बाद है जो हमारा मसाले का धनिया रहता है उसके हिलंड हमने मिख्षे से बारी कर लिए जो डाल दिया उसके बाद मैंने सोप डाल दिये एक टेबल स्पून सोब उसके बाद मैंने हरी मटर रहती है वो भी डाती है इसको थोड़ा सा अच्छे से होने देंगे काम आच में एक चमाच मैंने लाल कश्मीरी मिर्च डाली हुई है आदा चमाच हल्दी पाउडर आदा चमाच जीरा पाउडर इसके बाद मैंने जो आम चुर पाउडर लिया था वो आदा चमाच आम चुप पाउडर डाला है उसके बाद चाट मसाला आदा चमाच इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम डालेंगे जो हमने आलो को मैश करके रखा था वो डालता है हमने उसको डाल दिय या और अच्छे से मैच कर दिया है हमने लोगे का यह जी से क्योंट में गोल शेप में क का दो जही मरें बें डदिया अभी हम इसके रोटिया बेलने वाले हैं हमें रोटिया जो बिलनियत के old शेप में वह में सल्गाई filter, क्योंन लिए तो हम इस रोटी के दो पार्ट करेंगे सेंटर में से इसको कट करेंगे सेंटर में से कट कर लेते हैं देखिए इस तरह से हमें कट करना है देखिए तो इसको इस तरह से फिर हमें ट्रेंगल शेप बनाना है ट्रेंगल शेप बनाने के लिए पहले हमने एक साइड में पानी लगा लिया था इस कोन को इस तरह से हमें पकड़ना है पकड़ने के बाद इसको अच्छे से स्टफिंग करना है स्टपिंग हमारे अच्छी होने चाहिए इस तरह से हमारे स्टपिंग होनी चाहिए इस तरह से पाने लगाके दबाना है इसको यह यहांसे भी होड़ करना है इस तरह से हमें समोसे की स्टफिंग अच्छे से करना है इस तरह से हम कर लेते हैं स्टफिंग यह देखे हैं हमारे समोसे बनके तयार है इस तरह से हम पूरे के जीतने भी समोसे उतने बना के तयार कर लेते हैं फड़ा फट से चलिए फिर यह देखे इस तरह से हमारे समोसे ब जो फ्लेम लो भी नहीं रखना और हाइव रखना और हम इसको तलना है तो यह समोसे तलने का अपना काम कर लेते हैं तब तक आप ख़ुटाक से एक काम किजिए मेरे अगर यह मेरे चैनल को आपने लाइक ने किये तो लाइक कर दीजिए शेयर भी कर दीजिए और अगर आप इस वीडियो में नए हो यह वीडियो अगर आप पहली बार देख रहे हो तो इसको सब्सक्राइब जरू कर देना तो मैं आपसे बात कर दीए हो तब तक हमारे समोसे भी तल के तयार हो गए है तो आप देखी सकते हो इस तरह से हमें समोसे को तल ना है इस तरह से हमारे समोसे पूरी तरह से बनके तयार हो चुके है अगर आपको मेरी यह जैसी भी अच्छी लगी हो तो आप एक पर घर में ज जरूर बताए कि आपको यह रेसिपिक ऐसी लगी करके तो यह वीडियो देखने के लिए थैंक यू गाइज